नमस्कार, आपका स्वागत है Stockology में। आज हम बात करने वाले हैं Indian Railway Catering and Tourism Corporation Limited के बारे में, यानी कि IRCTC के बारे में, जिनके आज ही रिजल्ट जारी हुए हैं। आपको बताना चाहेंगे कंपनी ने अपने शेयर होल्डर्स को पाँच रुपये प्रति शेयर का डिविडेंड दिया है, तो जिनके पास भी शेयर उनको प्रति शेयर के हिसाब से पाँच रुपये का डिविडेंड मिलेगा। जिन्होंने भी चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन पर क्लिक करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। तो अब हम देख लेते हैं रिजल्ट को। ये जो आंकड़े आपको दिखाई दे रहे हैं वो हैं लाख में। सबसे पहले हम रिजल्ट के फॉर्मेट को समझ लेते हैं। जो आपको सबसे लास्ट में कॉलम दिखाई दे रहा है वो मार्च बीस क्वार्टर के रिजल्ट हैं। जो सेकंड नंबर पर कॉलम दिखाई दे रहा है वो दिसंबर बीस क्वार्टर के रिजल्ट हैं, और जो आंकड़े आपको सबसे पहले दिखाई दे रहे हैं वो मार्च इक्कीस क्वार्टर के रिजल्ट हैं। तो अब बात कर लेते हैं टोटल रेवेन्यू की। तो मार्च बीस क्वार्टर में जो रेवेन्यू थे वो थे उनसठ हज़ार पाँच सौ सत्तर लाख के, जो कि दिसंबर बीस क्वार्टर में चौबीस हज़ार पाँच सौ तेईस लाख के हो गए, और मार्च इक्कीस क्वार्टर में ये रेवेन्यू पैंतीस हज़ार आठ सौ पच्चीस लाख के हो गए। तो यहाँ पर अगर हम मार्च बीस क्वार्टर से मार्च इक्कीस क्वार्टर में यानी कि ईयर ऑन ईयर में देखते हैं तो यहाँ पर हमें रेवेन्यू घटते हुए दिखाई दे रहे हैं। अगर हम बात करते हैं क्वार्टर ऑन क्वार्टर की, यानी दिसंबर बीस क्वार्टर से मार्च इक्कीस क्वार्टर के रेवेन्यू की, तो वहाँ पर हमें रेवेन्यू में वृद्धि होती हुई दिखाई दे रही है। अब हम एक्सपेंसेस को देख लेते हैं। तो मार्च बीस क्वार्टर में एक्सपेंसेस थे चालीस हज़ार दो सौ नब्बे लाख के, जो कि दिसंबर बीस क्वार्टर में चौदह हज़ार चौहत्तर लाख के हो गए, और मार्च इक्कीस क्वार्टर में ये एक्सपेंसेस जो है वो इक्कीस हज़ार छः सौ सत्रह लाख के हो गए। तो यहाँ पर अगर हम मार्च बीस क्वार्टर से मार्च इक्कीस क्वार्टर में यानी कि ईयर ऑन ईयर में देखते हैं तो यहाँ पर हमें एक्सपेंसेस घटते हुए दिखाई दे रहे हैं। अगर हम बात करते हैं क्वार्टर ऑन क्वार्टर की, यानी दिसंबर बीस क्वार्टर से मार्च इक्कीस क्वार्टर की, तो यहाँ पर हमें एक्सपेंसेस बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। तो ईयर ऑन ईयर में इनकम और एक्सपेंसेस दोनों ही घटे हैं। अब हम बात कर लेते हैं प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट की। तो सेवन्थ नंबर का पॉइंट है प्रॉफिट बिफोर टैक्स। मार्च बीस क्वार्टर में प्रॉफिट बिफोर टैक्स की बात करते हैं तो वो थे उन्नीस हज़ार तीन सौ इक्कीस लाख के, जो कि दिसंबर बीस क्वार्टर में दस हज़ार चार सौ अड़तीस लाख के हो गए, और मार्च इक्कीस क्वार्टर में ये तेरह हज़ार नौ सौ बीस लाख के हो गए। तो यहाँ पर अगर हम ईयर ऑन ईयर में प्रॉफिट बिफोर टैक्स को देखते हैं तो वहाँ पर हमें कमी होते हुए नजर आ रही है। अगर हम बात करते हैं क्वार्टर ऑन क्वार्टर में तो यहाँ पर हमें प्रॉफिट बिफोर टैक्स बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। अब हम बात कर लेते हैं एट्थ नंबर पॉइंट के profit after tax from continuing operation. तो मार्च बीस क्वार्टर में तेरह हज़ार पाँच सौ चौदह लाख के प्रॉफिट थे, जो कि दिसंबर बीस क्वार्टर में सात हज़ार आठ सौ आठ लाख के हो गए, और मार्च इक्कीस क्वार्टर में ये दस हज़ार तीन सौ अठहत्तर लाख के हो गए। तो यहाँ पर अगर हम मार्च बीस क्वार्टर से मार्च इक्कीस क्वार्टर यानी कि ईयर ऑन ईयर में देखते हैं तो यहाँ पर हमें प्रॉफिट आफ्टर टैक्स जो है वो घटते हुए नजर आ रहे हैं। वहीं अगर हम बात करते हैं क्वार्टर ऑन क्वार्टर की, यानी कि दिसंबर बीस क्वार्टर से मार्च इक्कीस क्वार्टर की, तो यहाँ पर हमें प्रॉफिट आफ्टर टैक्स बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। तो यहाँ पर अगर हम ओवरऑल परफॉर्मेंस की बात करते हैं तो ईयर ऑन ईयर में हमें कंपनी का परफॉर्मेंस कमज़ोर होता हुआ नजर आ रहा है, और क्वार्टर ऑन क्वार्टर में देखते हैं तो कंपनी का परफॉर्मेंस बेहतर होता हुआ नजर आ रहा है। तो ईयर ऑन ईयर परफॉर्मेंस कमज़ोर हुआ है। धन्यवाद।